माँ आपने राग और द्वेष भक्ति के मार्ग से या सांख्य के मार्ग से मिटाया। मैंने सांख्य के मार्ग से पहले मेहनत की बहुत और उसकी वजह से मैं बहुत सजग हो गई, क्योंकि मेरी जर्नी सांख्य के बीच में आई थी। बहुत कंफ्लिक्टिंग हो गया था एक पॉइंट पे। तंत्र खूब अंदर जाने लगा था, तंत्र में तो बचपन से थी, लेकिन जब श्री कृष्ण के प्रति प्रेम होने लगा तो थोड़ा सा कंफ्लिक्ट हुआ और उसके बाद में जब जैसे सिद्धियां आने लगे, अनुभव होने लगे, तो और ज्यादा होने लगा कि मुझे ऐसा लग रहा कि लगा कि मैं कुछ आ, ये सही नहीं है, ऐसा लगने लगा था कई बार, क्योंकि जैसा किताबों में हम पढ़ते हैं वैसा नहीं होता। तो इसके लिए तो मैंने सब हटाने के लिए मैंने सांख्य को पकड़ा कि मुझे ना मूर्ति चाहिए, ना मुझे देवता चाहिए, ना मुझे रिचुअल चाहिए, ना मुझे तंत्र का कोई मार्ग चाहिए। मुझे एक देवी के साथ सैकड़ों देवियां चलती हैं, सैकड़ों देवियों को याद करो, सैकड़ों चीजों को याद करो, मुझे नहीं चाहिए, मुझे उतने मंत्र भी नहीं चाहिए। मैंने जो जो बचपन से जो जो कंडीशनिंग माइंड की की गई थी, क्योंकि मेरा फैमिली, हम इतने स्ट्रांग फैमिली बैकग्राउंड से आए, मेरे पिताजी गुरु हैं स्वामी देवी चित्तानंद, तो बचपन से ग्रह, नक्षत्र, कुंडली, देवी देवता, भैरव, भैरवी, जो आप पूछो, घर के अंदर माहौल था। तो मैं एक पॉइंट पे ऐसे पहुंच गई थी कि मेरे को सब मिटा देना था, सब, जिसको बोलते हैं ना ब्रेन को पूरा वॉश क्लीन कर देना था मेरे को। और फिर मुझे नया उसके अंदर, नया मतलब मुझे उसको एहसास करना था। अब भी मुझे एक पॉइंट ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन का आया लाइफ में कि मुझे लगा जो जो मैं लेर के आई हूँ वो सब मुझे बचपन से जो मेरे अंदर डाले गए। हम एक एक परिवार में पलते हैं ना, हमारा ही परिवार अच्छा है, हमारी ही सोच अच्छी है, हमारा ही संप्रदाय अच्छा है, हमारे रीति रिवाज अच्छे हैं, हमारा ही धर्म अच्छा है, हमारा ही तंत्र अच्छा है। हम कृष्ण को भी ढूंढने के तो तंत्र के अंदर ढूंढना शुरू कर देते थे, क्योंकि हमको चाहिए वो सब कुछ, सब कुछ हमारा ही अच्छा है और बाकी लोगों का खराब है। फिर बाद में धीरे धीरे ट्रांसफॉर्मेशन जब आती है तो रियलाइजेशन हुआ, अरे दूसरे में भी कुछ चीज अच्छी है, उनको भी ऐसी लगता है हमारे लिए, हमारे अंदर <laughs> उनका सब कुछ अच्छा है। फिर एक पॉइंट आया कि लगा ये सब मन का खेल तो नहीं है। मेन तो ये हो गया था मेरे लिए कि सब मन का खेल तो नहीं है, जो बचपन से जो दिया गया वही हमने एक्सेप्ट किया विदाउट क्वेश्चनिंग, और उसमें एक्सपीरियंसेस हुए, लेकिन कहीं ये मन का खेल तो नहीं है। तो वो एक पॉइंट पे मैं पहुंची कि सांख्य समझना अच्छी तरह से। योग पढ़ा था, हठ योग भी किया था, आसन वगैरह सब किए थे, लेकिन तत्वों पर जाकर के जब वो कहते हैं शरीर में ये तत्व है, वो तत्व क्या है समझना था मेरे को। वो ऐसे कोई योगा के टीचर मिलते हैं लेकिन योग आसन सिखाते हैं, प्राणायाम की टेक्निक सिखाते हैं, लेकिन तत्व में जाकर के कोई मुझे पकड़ करके बता दे कि ये तत्व है, नहीं बता पाते। अद्वैतिक टीचर भी बहुत मिले, ऐसे अच्छे अच्छे चार्ट्स वार्ट्स बनाते हैं वो लोग, क्या उनके डायग्राम होते हैं, एकदम साइंस की क्लास लगती है मस्त एकदम। तो बड़े मैं साइंस की क्लास देखती थी, फिर मैं थक जाती थी, क्या बोल रहे हैं।
और सरल तो कोई बताता ही नहीं था, कठिन से कठिन। लोगों को लगता है कि ज्ञान देना है तो खूब कठिन करो ज्ञान को, ये भी मैंने देखा। मैंने कहा सरल ज्ञान होना चाहिए, कठिन ज्ञान कभी होना ही नहीं चाहिए, सबको समझ में आना चाहिए। सो, वो एक पॉइंट पे जब पहुंचा कि नहीं, माइंड माइंड ही सब कुछ है, क्योंकि गीता में भगवान ने छठवें अध्याय में कह दिया मन ही तेरा मन मित्र है, मन ही तेरा शत्रु है। तो मन को ही पकड़ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो फिर जाकर के सांख्य को पूरी तरह से प्रैक्टिस किया कि पहले मन को पकड़ो यहाँ वहां जाने के बजाय। और फिर जब मन को पकड़ना शुरू किया तो मन में इतने राग और द्वेष, इतने राग और द्वेष। मेरी जो टेक्निक्स थी उसमें एक टेक्निक तो जैसे मैंने आप लोगों को सिखाया सांस पर ध्यान देना, दूसरी टेक्निक थी वेदना के ऊपर ध्यान देना, तीसरी टेक्निक थी मन के अंदर को ध्यान देना, चित्त को। और उस टेक्निक के अंदर एक वॉकिंग होता था कि वॉकिंग meditation होता था कि आपका मन आपके जैसे आप चल रहे हो ना उससे चलने से हटे नहीं, वो एक टेक्निक होता था। जो सबसे जो कठिन जो टेक्निक थी, जो हाईएस्ट टेक्निक दी गई थी मुझे, वो होता था मृत्यु के ऊपर ध्यान करना, मृत्यु और अपने स्वयं की मृत्यु। तो पहले तो मतलब टीचर बताते थे कि एक एक सिचुएशंस में वो लीड करते थे, ऐसा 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 ऐसा, लेकिन वो जो meditation होने लगा वो इतना स्ट्रांग था, इतना स्ट्रांग था, अपने मृत्यु के ऊपर meditation, वो झकझोर के अंदर से रख दिया, उसने सब चीज को क्लियर कर दिया। और फिर उसके बाद कोई राग और द्वेष रह ही नहीं सकता। किससे राग द्वेष करोगे आप? जिनसे आपने द्वेष कई जन्म पूर्व किया था, वो भी अगर आपके सामने अगर आके खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये ये जब जब स्थिति पहुंचती है तो चित्त एकदम पानी के जैसा साफ हो जाता है, एकदम पानी के अंदर कंकड़ दिखाई देते हैं ना, ऐसे ही तुम्हारा राग और द्वेष दिखाई देता है। और ऐसे उन लोगों से दिखाई देता है जो आप नहीं है, कई जन्मों पूर्व भी आप, आप वो भी दिखाई देने लग जाएंगे कई बार, ऐसे भी होता है। उनसे आप कैसे अपनी दुश्मनी निकालोगे? तो याद आता है तो उस समय उस क्षण में समझ में आता है कि राग और द्वेष के बीज हमने कई जन्मों से पाल करके रखे हैं, और ये अब जो निकल रहा है ये तो ये तो केवल दिख रहा है, ये तो केवल फल है उसका। हम किसी के ऊपर रिएक्ट कर रहे हैं, हम किसी की सिचुएशन पर रिएक्ट कर रहे हैं, हमने वो बीज बोया है, सिचुएशन तो ऐसी बन गई इसलिए हम रिएक्ट कर रहे हैं, लेकिन वो बीज अंदर है। तो वो जो meditation थी वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट थी। समझ गया <laughs> पिक्चर समझ गई पूरी, निकालो, not worth it. And that was very free, it's a very, मतलब बहुत, बहुत आपको फ्रीडम लगता है उसमें, अच्छा लगता है, बहुत आनंद लग, आने लगा। फिर उसके बाद फिर जब जब हृदय इतना साफ हुआ ना, इतना साफ हो गया ना एकदम से, कोई रीत, कोई रीति रिवाज नहीं, कोई सांप्रदायिक कोई थॉट्स नहीं, कोई कुछ नहीं, न राग न द्वेष न तृष्णा न कुछ नहीं। जब इतना साफ हो गया ना तब वो हृदय में प्रेम भरने लगा भगवान का। तब जाकर के जो शुद्ध प्रेम जिसको हम कहते हैं ना, भगवान का शुद्ध प्रेम है, तब अनुभव हुआ। तब तक तो ऊपरी ऊपरी प्रेम था ऐसा लगता है, तब तक ऊपरी ऊपरी था, अब तो वो कई चीजें भूल भी गई हूँ। अब जो प्रेम है वो निर्मल शुद्ध, जो प्रेम मुझे अनुभव करना था भगवान के लिए, अब वो ही प्रेम है ऐसा, ठीक है ना।